नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार और आपके अपने इस YouTube channel में, जिसमें हम बात करते हैं BSNL, MTNL और VRS से रिलेटेड सारी खबरों की, जिन्हों की जिन्हें कि आपको समय रहते पता होना बहुत ही ज़रूरी है। वीडियो की शुरुआत से पहले हमेशा की तरह एक बार रिक्वेस्ट, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को एक बार क्लिक करना ना भूलें, ताकि नोटिफिकेशन के फॉर्म में हमारे वीडियो डायरेक्टली आपकी मोबाइल स्क्रीन पर प्राप्त होते रहें। और आज बीएसएनएल के अधिकारी कर्मचारियों के लिए दो खुशखबरियां हैं, जिन्हें हम हमारे वीडियो में आपको शेयर करते हैं। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत में वो खबर जिसे आप जानना चाहते हैं, बहुत सारे हमारे दर्शक, हमारे सब्सक्राइबर हमें बार-बार पूछते हैं कि दिसंबर 2020 की सैलरी उन्हें कब तक मिलेगी। तो दोस्तों, बीएसएनएल के अधिकारी कर्मचारियों के लिए अब एक खुश खबर, जो बीएसएनएल के SAP का टी कोड है, जो कि सैलरी से रिलेटेड है, वो अब अनलॉक किया जा रहा है और आपको जल्द ही दिसंबर 2020 की सैलरी रिलीज हो जाएगी और वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। फिर भी हम इस मैसेज को पढ़ लेते हैं। CDTA T code is now unlocked to generate bank file for the month of December 2020 salary. जो टी कोड है उसे अनलॉक कर दिया गया है, जो कि बैंक फाइल होगी दिसंबर 2020 की सैलरी के लिए, उसके लिए इस कोड को अनलॉक कर दिया गया है। The T code will be open till 1 PM of thirteenth January 2021 और ये टी कोड ओपन रहेगा 13 जनवरी 2021 की दोपहर 1 बजे तक, ताकि सैलरी से रिलेटेड सारे काम किए जा सकें और जितने भी बीएसएनएल के अधिकारी कर्मचारी हैं उनकी सैलरी के लिए जो भी फाइल बने उसे बैंक की तरफ मूव कर दें जब भी कॉरपोरेट ऑफिस से फंड रिलीज हो। तो दोस्तों, एक ये बहुत ही अच्छी खबर, और यदि आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो नीचे दिए गए लाइक बटन को जरूर क्लिक कर लें, ताकि हमें पता लगे कि आपने हमारा वीडियो देखा और आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं। साथ ही वीडियो को लाइक के साथ उसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसलिए नीचे सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है। दोस्तों, बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अगली भी खबर अच्छी ही है बीएसएनएल और एमटीएनएल के लिए। बीएसएनएल एमटीएनएल 5 साल के बाद अब मुनाफे की राह पर बढ़ रही है। तो दोस्तों, समझते हैं क्या है खबर। सरकार की ओर से राहत पैकेज मिलने के एक साल के भीतर ही बीएसएनएल एमटीएनएल में बड़ा सुधार अब दिखने लगा है। दूरसंचार विभाग ने सोमवार को बताया कि दोनों कंपनियां 2015-16 के बाद पहली बार मुनाफे की राह पर लौट रही हैं और घाटा 50 परसेंट कम हुआ है। DOT के अनुसार चालू वित्त वर्ष की पहली छमाही में दोनों कंपनियों की ब्याज, कर, मूल्यह्रास और परिशोधन के साथ शुद्ध कमाई उनके खर्चों से ज़्यादा रही है। दोस्तों, आपको पता होगा बीएसएनएल एमटीएनएल में जितनी कमाई हो रही थी उससे ज़्यादा उनके खर्च थे, जो कि अब घट गए हैं, क्योंकि जनवरी 2020 में बहुत सारे अधिकारी कर्मचारियों ने VRS ले लिया है। साथ ही बीएसएनएल अब अपने खर्चों पर कंट्रोल करने लगा है। उसी का ही फल है कि अब उसकी इनकम उसके खर्चों से ज़्यादा हो रही है। पाँच वित्त वर्ष बाद दोनों कंपनियों का ऐसा प्रदर्शन रहा है। VRS योजना के जरिए बीएसएनएल का वेतन पर खर्च 50 परसेंट घटकर 600 करोड़ रहा। अब बात करें यदि बीएसएनएल में सबसे पहले मेन जो पॉइंट है वो उसकी सैलरी है, इसलिए VRS के बाद करीब 600 करोड़ रुपए का उसे बचत हो रही है, जबकि एमटीएनएल का 75 परसेंट घटकर 140 करोड़ पर आ गया है। सितंबर 2019 में बीएसएनएल का कमाई के मुकाबले खर्च तीन करोड़ ज़्यादा था, जबकि सितंबर 2020 में खर्च के मुकाबले 602 करोड़ ज़्यादा कमाई रही। एमटीएनएल ने भी 549 करोड़ ज़्यादा खर्च से उबर कर दो सौ छिहत्तर करोड़ ज़्यादा कमाई की। तो दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से बीएसएनएल और एमटीएनएल अपनी उन्नति के पथ पर अग्रसर है। और साथ ही आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर आ रही है कॉरपोरेट ऑफिस दिल्ली की तरफ से, जिसमें उन्होंने बताया है कि submission of immovable property return for the year 2020 as on 31st December 2020 by the executive and non executives of BSNL regard. इसमें उन्होंने बताया है कि जो बीएसएनएल में कार्यरत अधिकारी कर्मचारी हैं उनकी इमूवेबल प्रॉपर्टी आईपीआर उन्हें फिलअप करना है, उसके रिगार्डिंग इंस्ट्रक्शन जारी हुई है। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि the immovable immovable property returns is required to be furnished by the all the officers of BSNL for the year 2020 latest by 31st January 2021। तो दोस्तों, अब आप 31 जनवरी 2020 के पहले पहले अपना IPR, अपना इमूवेबल प्रॉपर्टी रिटर्न को फिलअप कर सकते हैं। IPR should be submitted through ERP और ESS of BSNL which is hosted at www.erp.bsnl.co.in। साथ ही उन्होंने कहा है कि आपको जो अपना रिटर्न भरना है उसे अपने ERP या ESS के अकाउंट से ही फिलअप करें, जो कि www.erp.bsnl.co.in की साइट पर अवेलेबल है। A copy of the print out IPR submitted online duly signed should be submitted to respective controlling officer, that is custodians of the IPRs of executive non executive. साथ ही उन्होंने कहा है कि आप उसका प्रिंट आउट ले लें और उसे साइन कर दें और उसके बाद उसे आपके जो कंट्रोलिंग ऑफिसर हैं उन्हें सबमिट भी करें। All the circle controlling officers are therefore requested that the content of this OM may be widely circulated to the notice of all the officers working under their respective control. साथ ही इस लेटर के माध्यम से उन्होंने कहा है कि सभी कंट्रोलिंग ऑफिसर्स को, सभी सर्कल के, कि वो इस NEWS को, इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाएँ ताकि वो सभी अधिकारी कर्मचारी अपना IPR टाइमली फिल कर पाएँ। They should also ensure that the IPR for the year 2020 submitted within the stipulated time by all the officers. साथ ही उन्हें इंश्योर करने को कहा है कि सभी अपना IPR टाइमली सबमिट कर पाएँ। और अब बात करें कि यदि आप सबमिट नहीं करते हैं तो क्या होगा। The officers are also informed that non-submission of IPR within the stipulated date would invite the denial of vigilance clearance for promotions, EPP, NEPP, NOC etc. यदि आप टाइमली अपना IPR फिलअप नहीं करते हैं तो हो सकता है आपके आने वाले जो प्रमोशंस हैं उस पर इसका इफेक्ट पड़ सकता है। It is therefore requested that all the officers may be directed to file their IPR for the year 2020 well in time. इसलिए आप सभी को इंस्ट्रक्शन दी जाती है कि आप समय रहते अपना IPR टाइम पर फिलअप करें।
दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को दबाकर चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि बीएसएनएल और VRS से रिलेटेड सारी NEWS आपको समय पर मिलती रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।